नमस्कार, आज फिर मैं हाजिर हुआ हूँ dr. bimal chhajer. मैं SAAOL Heart Center चलाता हूँ। इंडिया भर में हमारे कोई सौ ब्रांचेस हैं। हम हार्ट के पेशेंट्स को एजुकेट करते हैं खान पीन, lifestyle के बारे में और उनका ट्रीटमेंट करते हैं without bypass surgery, without angioplasty. Education ही हमारा फील्ड है। और जब कोरोना की बीमारी आ गई है, मैंने ये देखा है कोरोना के बारे में लोगों के पास इंफॉर्मेशन प्रॉपर नहीं है। इंफॉर्मेशन भी जो गवर्नमेंट के गाइडलाइंस आ रहे हैं वो बदल बदल जा रहे हैं बार बार, और इसलिए आपको मालूम होना चाहिए क्या करें, क्या क्या ना करें। और इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है कोरोना की पूरी कहानी, उसको ज़रूर देखिएगा। करीब करीब एक दिन से शुरू होता है कोरोना, जिस दिन आपके एंट्री किया वायरस कोरोना का, और उसको तीन दिन लग जाती है सिम्टम्स प्रोड्यूस करने के लिए। तीन दिन बाद मरीज को कोई तकलीफ चालू होती है, तब उसको लगता है कि कोरोना के लिए जांच करवाएं। आजकल जांच करवाने के लिए अगर R T P C R दिया जाए तो भी दो तीन दिन बाद दिया जाता है। तो पाँचवें छठे दिन उनको पता चलता है कि वो हार्ट, वो कोरोना का बीमार हो चुका है, पर तब तक काफ़ी लेट हो गया। अगर बीमारी प्रोग्रेस कर गई है, पाँच से सात दिन के अंदर वो कोरोना लंग्स में पहुंच जाता है और लंग्स में न्यूमोनिया पैदा कर देता है, और सात आठ दिन में कंडीशन बिगड़ सकती है। तो इसलिए आ, हम लोग को मालूम होना चाहिए कोरोना के बारे में। और अगर लंग्स में हमारी बॉडी ने जीत पा लिया तो कोरोना धीरे धीरे सबसाइड कर जाती है। इस स्टेज को बोलते हैं स्टेज टू। स्टेज वन है जब तक वो लंग्स में नहीं पहुंचा। स्टेज टू में लंग्स में पहुंच चुका है और लंग्स में अब वो बढ़ रहा है। अब अगर हमारी डिफेंस मैकेनिज्म इतनी अच्छी है और हमने उसको कंट्रोल कर दिया, फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। इसको बोलते हैं स्टेज टू ए। और स्टेज टू बी में कोरोना जीतता गया और कोरोना फैलता गया, और उसके साथ हमारे बॉडी में इन्फ्लामेशन होती है, हमारे बॉडी में सूजन पैदा होती है, बहुत सारे पानी एक्यूमुलेट होने लगता है लंग्स में, एल्वियोलाई में, और ऑक्सीजन की कमी पड़ने लगती है। वो स्टेज टू है जहां ऑक्सीजन की बाहर से ज़रूरत है, हमारे लंग्स अपने ऑक्सीजन को मेंटेन नहीं कर पा रहा है। अब आ गए हम पैनिक सिचुएशन में, और इसको हम लोग बोलते हैं स्टेज थ्री में चला गया, जब हमें ऑक्सीजन और हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है। तो ये एक क्रम चलता रहता है, और अगर बीमारी बढ़ते जाती है तेरह चौदह दिन में या तो मरीज एकदम ख़राब की कंडीशन में होने लगता है या इम्प्रूव करने लगता है। तो ये समझ लीजिए एक से करीब बीस बाईस दिन का टोटल साइकिल होता है। ज़्यादातर लोग, मैंने आपको बोला है eighty to eighty five percent stage one में ही निपट जाते हैं और एकदम ठीक ठाक हो जाते हैं, पर वो स्प्रेड करते रहते हैं। तो जो भी प्रिकॉशंस नहीं लेते उनके वहाँ कोरोना पहुँच जाएगा। चलिए, अब कोरोना आपकी सिम्टम्स आपने देखा, क्या सिम्टम्स ना आपको या बुखार हुआ या सांस फूली या आपको सर दर्द हुआ, वॉमिटिंग हुआ, लूज मोशन हुआ, गले में खराश हुई, आ, सर दर्द हुआ, ये सब सिम्टम्स हम लोग समझ जाते हैं कोरोना के लक्षण है। इसका मतलब ऑलरेडी तीन एक दिन हो चुका। अब और दो एक दिन में वो सारे म्यूकस मेम्ब्रेन हमारे जहाँ पे नाक से एंट्री हुआ, मुंह से एंट्री हुआ, सारों चारों तरफ म्यूकस मेम्ब्रेन है, जो हमारी इंटेस्टिनल पाइप है उसमें भी है, और हमारे नाक वाक के चारों तरफ के जितने दीवार है सब म्यूकस मेम्ब्रेन से तैयार है। और म्यूकस मेम्ब्रेन में वो वायरस अंदर घुसता है, उसको मारता है और उसके अंदर ग्रो करने रहता है, मल्टीप्लाई करने लगती है, और वो धीरे धीरे लंग्स तक पहुंचती है। पांचवें दिन तक हम लोग समझते हैं लंग्स तक पहुंच जाती है। अब ये बात आती है कि लंग्स में पहुंच गई और बिगड़ रहा है कि नहीं बिगड़ रहा है, ये कैसे पता चले? क्या हमें सीटी कोरोना सीटी स्कैन कराना चाहिए? आपको मालूम है कोरोना में जो सीटी स्कैन होता है वो चेस्ट का होता है और इसको बोलते हैं high resolution CT scan. High resolution CT scan का मतलब है बहुत पावरफुल मशीन से करना पड़ता है उसको, और वो High Resolution CT Scan जो होता है वो 128 स्लाइस या उससे भी बढ़ के स्कैनर होता है, उससे किया जाता है। तो ये जो स्कैन है ये कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए, कब हमें पता चले कि करने की इंडिकेशन क्या है, ये बात आज आपको बताने वाला हूँ। देखिए, अगर लंग्स में पहुंच गया है और लंग्स में वो अभी भी स्प्रेड नहीं किया है तो आपको सीटी स्कैन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो कैसे पता चलेगा स्प्रेड हुआ कि नहीं हुआ? देखिए, तीन टेस्ट आपको करने के लिए मैं बोलूँगा। एक तो ऑक्सीजन का आप जो Pulse ऑक्सीमीटर से सैचुरेशन चेक करते हैं उसको चेक करिए, और अगर Pulse ऑक्सीमीटर में सैचुरेशन 94 या 93 आने लग गई या उससे भी नीचे आने लग गई तो आपको इट्स इंडिकेशन कि आपके लंग्स में कुछ गड़बड़ है, और ये सीटी स्कैन करने की इंडिकेशन है। दूसरा इंडिकेशन, एक आप बहुत सिंपल सा काम कर सकते हैं। पहले दिन जिस दिन आपको सिम्टम पता चला, वो घरेलू टेस्ट है। कौन से घरेलू टेस्ट है ना, इसमें आप एक चीज़ कर सकते हैं। एक आपको मालूम है हर मोबाइल में एक स्टॉप वॉच होता है, स्टॉप वॉच में जाइए और उसमें आप एक बहुत बड़ा सा सांस लीजिए और रोक लीजिए और देखिए कितना देर तक सांस को रोक सकते हैं आप। ये 20 सेकेंड से 50 सेकेंड तक कुछ भी होता है, तो आपको ये पता चलेगा आप कितने देर सांस को रोक सकते हैं। इसको हमारे मेडिकल भाषा में बोलते हैं ब्रेथ होल्डिंग टाइम। ये ब्रेथ होल्डिंग टाइम आप चेक कर लीजिए अपना, और हर आठ आठ घंटे में ब्रेथ होल्डिंग टाइम चेक करते रहिए। अगर ये वहीं रहता है या बढ़ता है तो इसका मतलब कोई नुकसान नहीं है, पर अगर ये कम होने लग जाए तो आप समझ जाइए आपके लंग्स में फ़र्क आने लग गया। तो हर आठ आठ घंटे में ब्रेथ होल्डिंग टाइम करिए। बहुत सरल है, सिर्फ आपको एक घड़ी चाहिए और सेकंड की कांटा चाहिए, उससे आपको ये देखना है कितने देर आप सांस को रोक पा रहे हैं। एक बहुत बड़ा सांस लिया और रोक दिया, और कब तक रोक पा रहे हैं लास्ट।
30 सेकेंड, 40 सेकेंड, 15 सेकेंड, 20 सेकेंड, जहाँ पे भी है, अगर वो कम होने लग जाए तो आप समझ लीजिए आपका लंग्स इन्वॉल्व हो रहा है, तो सीटी स्कैन कराना पड़ेगा चेस्ट का। और तीसरा एक और टेस्ट कर सकते हैं जिसको बोलते हैं सिक्स मिनट वॉक टेस्ट। ये क्या चीज़ है? आप छः मिनट तक घर के अंदर वॉक करेंगे, पहले Oxygen saturation चेक करेंगे, दो तीन मिनट तक वेट करेंगे, देखेंगे स्टेडी कहाँ तक आ गया, मान लेते हैं 96 है, 97 है। अब आप छः मिनट वॉक करेंगे। आदमी बोलता है किस स्पीड में? करीब 90 से 100 स्टेप पर मिनट। आप गिनिएगा नहीं पहले से, पहले 90 से 100 स्टेप चल के देखिए क्या स्पीड है, आपको समझ आ गई ये स्पीड है, क्योंकि गिनने लगेंगे चलते चलते तो सांस ज़्यादा फूलेगी। तो आप आराम से उस स्पीड में छः मिनट घड़ी देख के चलिए और फिर से Oxygen saturation चेक कीजिए। अगर वो Oxygen saturation 94 से कम आने लग गया, 93 से कम आने लग गई, तो आप समझ लीजिए आपका लंग्स इन्वॉल्व है। तो ये तीन चीज़ें हैं, एक Oxygen saturation 94 से कम हो जाना, दूसरा आपकी ब्रेथ होल्डिंग टाइम कम होते रहना, और तीसरा सिक्स मिनट वॉक टाइम के बाद आपकी Oxygen saturation कम होते रहे। इसका मतलब है अब आपको सीटी कोरोनरी स्कैन करने का, सीटी चेस्ट करने की ज़रूरत है, और ये आपको बता देता है आपका लंग्स में कितना इन्वॉल्वमेंट है। अच्छा, इससे क्या फ़ायदा? लंग्स में अगर इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होने लगी तो आप ये समझ जाइए आपकी ऑक्सीजन की ज़रूरत आगे आने वाली है, और उस वक्त आपको अपने जो बॉडी के रिएक्शन है जिसको बोलते हैं हम लोग इन्फ्लामेशन, उसको रोकना बहुत ज़रूरी है, और उस वक्त होती है स्टेरॉइड की इंडिकेशन। तो जैसे ही आपकी लंग्स में इन्वॉल्वमेंट होने लग जाए और वो बढ़ने लगे तो आपको पता हो जाना चाहिए। इसके लिए सीटी चेस्ट कराना बहुत ज़रूरी है, High Resolution CT chest. और ये टेस्ट आजकल बहुत हो रही है, लोग कोई को भी कोरोना हो रहा जाके सीटी चेस्ट करवा रहा है। मैं इसके फेवर में नहीं हूँ। क्यों? मैं आपको बता दूँ, एक सीटी चेस्ट करने के लिए जो हाई रेजोल्यूशन में करीब डेढ़ सौ एक्सरे की ज़रूरत है, चेस्ट एक्सरे की। और अगर अगर वो थोड़ा कमज़ोर मशीन हो 300-400, मोस्ट ऑफ द मशीन्स हमारे इंडिया में 300-400 एक्सरे प्लेट्स के बराबर, एक्सरे चेस्ट एक्सरे के बराबर रेडिएशन देता है। और आपको मालूम है रेडिएशन से कैंसर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसलिए सीटी चेस्ट तभी कराएं जब इंडिकेटेड हो, ऐसे नहीं कि हर कोई पहुंच गया सीटी स्कैन। एक इसमें पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर पे लोड पड़ रहा है, इतना पैसा खर्चा हो रहा है। हाँ, पैसा कितना खर्चा होता है मैं आपको बता दूं, ये जो सीटी चेस्ट है इसको कराने के लिए आम जगह में पाँच से सात हज़ार, आठ हज़ार तक टेस्ट का लिया जाता है। मैंने कोशिश किया हमारे SAAOL में हम लोग जैसे सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी कराते हैं उसका पंद्रह हज़ार का बहुत कम करवा दिया हमने, सात हज़ार में करवा रहे हैं। वैसे हमने सीटी चेस्ट जो हमारे जहाँ जहाँ होता है उन्होंने उनसे उनसे बात किया है और उन्होंने हमारे लिए साढ़े तीन हज़ार में ये टेस्ट कराने तैयार हो गए। तो अगर आपको दिल्ली में ये CT scan कराने की इच्छा है और ज़रूरत पड़े तो आप हमारे कोई भी क्लिनिक, हमारे जितने Saaol के क्लिनिक है, हमारे वेबसाइट में जाइए, Saaol के दिल्ली के क्लिनिक्स में कहीं पे भी जाके आप वहाँ से स्लिप इकट्ठा कर लीजिए और वो स्लिप ले जाके आप कराएंगे तो साढ़े तीन हज़ार रुपये में CT scan हो जाएगी। तो ये हमारा वादा है Saaol की तरफ से। हम हर वक्त कोशिश करते हैं लोगों के पैसे बचे, अननेसेसरी खर्चा ना हो। तो एनीवे CT scan के बारे में मैंने आपको बताया है। CT scan की रिपोर्ट के बारे में बता दूं, अगर CT scan आपने कराया है चेस्ट का, इसमें क्या होता है मालूम है, हमारे लंग्स में पांच लोब्स होते हैं, तीन और दो, एक तरफ तीन एक तरफ दो। ये पांच लोब का वो लोग देखते हैं कितना एरिया इन्वॉल्व हुआ है। अगर सारे लोब में ज़्यादा एरिया इन्वॉल्व हो गया तो सीटी का score out of 25 usually calculate करता है, कोई कोई 40 पे कैलकुलेट करते हैं। हाईएस्ट स्कोर है 25 या 40। अगर उसमें आधे से भी वन थर्ड से नीचे हैं आप, करीब सात से नीचे हैं, तो इसका मतलब लंग्स अभी इन्वॉल्व नहीं हुआ है, आप बेफिक्र रहिए, अभी भी आपको स्टेरॉइड की ज़रूरत नहीं है। पर अगर वो सात से पंद्रह के बीच में आ जाए तो ये मॉडरेट किया, बीस के आ जाए तो आपको स्टेरॉइड शुरू करने का टाइम आ चुका है। Because steroid नहीं शुरू किया और लंग्स में वो पूरी सूजन इतनी हो गई कि आपको ऑक्सीजन और हॉस्पिटल के चक्कर में भागना पड़ेगा। देखिए स्टेरॉइड के बारे में एक बार बता दूं, स्टेरॉइड दोनों तरफ से काटता है। एक ये इन्फ्लेमेशन को कम करता है, फ़ायदे का काम करता है, नुकसान करता है हमारे डिफेंस सिस्टम को कमज़ोर करता है। पर जिस वक्त हमें ऑक्सीजन की किल्लत है, हम डिफेंस सिस्टम की नहीं सोचेंगे, हम तो एंटीबायोटिक ले चुके हैं पहले से ही। तो इसलिए हम लोग ये बोलते हैं जैसे ही आपके लंग्स में न्यूमोनिया सात या आठ से ज़्यादा पहुंच जाए CT scan की रिपोर्ट में, तब आपको स्टेरॉइड शुरू करने का टाइम आ चुका है। तो इसलिए आपको ये मालूम होना चाहिए CT scan कब हो। कोरोना में हर कोई को CT scan करने की ज़रूरत नहीं है, पर जिसको ज़रूरत है उसको मालूम होना चाहिए। तो फिर से आपको समराइज़ करके बता दूं, अगर CT scan करना है चेस्ट का, कब करना है? जब आपकी Oxygen saturation 94 से कम हो जाए, खांसी बढ़ जाए या आपको खांसी के साथ साथ ब्रेथलेसनेस हो, तब आप CT scan कर सकते हैं चेस्ट का। या तो सिक्स मिनट वॉक टेस्ट करवा के वो अगर Oxygen saturation छः मिनट वॉक के बाद कम हो जाती है तब कराइए। और अगर आप series of breath holding time check करते हैं, ब्रेथ होल्डिंग टाइम सबसे हल्का टेस्ट है, छः मिनट जो वॉक टेस्ट है वो थोड़ा डिफिकल्ट है, और Pulse Oximeter से ऑक्सीजन वो भी इजी है। तो ये तीन टेस्ट घर में बैठ के आप कर सकते हैं और आपको ये इंडिकेशन हो जाएगा CT scan की ज़रूरत है कि नहीं है। और अगर CT scan कराते हैं उसके रिजल्ट ज़रूर देखिए, अगर स्कोर पच्चीस में से सात के आसपास है तो आपकी कंडीशन ख़राब नहीं है, बहुत माइल्ड केस है। और अगर बीस तक पहुंच जाते हैं तो ख़राब केस है और 20 के बाद आप समझ लीजिए अब हॉस्पिटलाइजेशन की सोचनी पड़ेगी। तो स्कोर आप ज़रूर चेक करिए सीटी का, पर हर कोई नहीं, जिनको ज़रूरत है वही करें। हमारी देखिए आज इंडिया में इतने सारे कोरोना पेशेंट बढ़ रहे हैं और सबको ही सीटी स्कैन करने लगे तो कोई भी एंड नहीं है इसका। ना हमारी फैसिलिटीज़ हैं हमारे पास, ना हमारे पास इतने पैसे हैं वेस्ट करने के लिए। तो मैं चाहता हूँ सीटी स्कैन के बारे में आपको जानकारी हो और ये सीटी स्कैन से हम लोग को ये पता चल जाता है कोरोना में लंग्स इन्वॉल्वमेंट कितनी सी हुई है, और आपको आगे से मालूम हो तो ट्रीटमेंट में बहुत आ, पता चल सकता है कि क्या ट्रीटमेंट किस वक्त कब शुरू करें। तो आज यहीं पे मैं रोकता हूँ। मैं आपको आगे बताऊंगा कोरोना में दवाइयाँ क्या-क्या दिया जाता है और कौन सी दवाई कितने फ़ायदे की है। अगर आपको ये वीडियो समझ आई है तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लोगों से शेयर कीजिए। सीटी स्कैन हर कोरोना पेशेंट को करने की ज़रूरत नहीं। इंडिया में आज करोड़ों कोरोना मरीज हैं और सबको ये टेस्ट नहीं करवाएं। कुछ लोगों को ज़रूरत है, किसको ज़रूरत है वो मैंने समझाया है। इस वीडियो को आप ज़रूर सबसे शेयर कीजिए। हर कोरोना मरीज को ये वीडियो देखना चाहिए और उनके रिश्तेदारों को देखना चाहिए। तो आज मैं विदा लेता हूँ, कल फिर एक और वीडियो के साथ आपके सामने आऊँगा। Thank you so much.